स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के वरिश नेता हमारे प्यारे कार्टा भाईयों और बैनों प्रेस के हमारे मित्रों आप सबका इस पवित्र भूमी में बहुत-बहुत स्वागत आपने सुबह सुबह यहां आकर अपना समर्थन देकर हमारी मदद की इसके लिए मैं आपको सबको धन्यवाद करना चाहता हूँ कुछ महीने पहले हमने यह यात्रा कन्या कुमारी में शुरू की और अब तकरीबं तीन हजार किलोमेटर यह यात्रा चल ली कश्मीर तक जाएगी स्री नगर में यह यात्रा कतम हो देश में नफरत हिंसा का महोल फिलाया गया है BJP के लोग RSS के लोग देश को बाटने में लगे हैं एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाने में लगे हैं एक जात को दूसरी जात से भाशा को दूसरी भाशा से लड़ाने की कोशिश कर रहे हैं और उन्होंने देश का महोल बिगार दिया है तो हमने सोचा था कि देश को एक दूसरा रास्ता भी दिखाना चाहिए मुहबत का एकता का भाईचारे का और इसलिए हमने ये यात्रा शुरू की जब यात्रा शुरू की थी केरल में टमिलनाडू में शुरू की हमारे जो प्रेस के मित्र हैं मित्र कह देता हूँ मगर हमारी बात तो रखते नहीं है कभी प्रधान मंत्री का चहरा दिखाते हैं 24 घंटे भीरोजगारी की बात नहीं रखते मेंगाई की बात नहीं उठाते तो इन्होंने कहा कि देखिए ये यात्रा जो है ये टमिल नाडू में केरला में सफल हो जाएगी मगर जब ये करनाटक पहुचेगी तो ये फेल होगी बीजेपी की सरकार है वहाँ पर रिस्पॉंस नहीं मिलेगा करनाटक में गए केरल से टमिल नाडू से बहतर रिस्पॉंस फिर उन्हें कहा बीजेपी के लोगों ने भी कहा हाँ ठीक है करनाटक तो साउथ इंडिया है महराश्टरा में रिस्पॉंस ने महराश्टरे माए और जबर्दस रिस्पॉंस फिर कहा ठीक है महराश्टरा में हो गया हिंदी बेल्ट में तो नहीं होगा मध्यप्रिदेश में महराष्टा से भी बहतर रिस्पॉंस फिर का ठीक है हिंदी बेल्ट में रिस्पॉंस हो गया आगे नहीं होगा हरियाना में नहीं होगा हरियाना में उससे बहतर और अभी हुड़ा जी ने कहा कि पंजाब में हर्यारा से भी बहतर response होने वाला है और इसका कारण है कारण है कि ये जो BJP के लोग नफरत फैला रहे हैं डर फैला रहे है हिंसा फैला रहे है ये इस देश का तरीका नहीं है इस देश का इतिहास नहीं है इस देश की history नहीं है ये देश भाईचारे का देश है एक्ता का देश है इजब का देश है रिस्पेक्ट का देश है और इसी लिए यातरा सफल हो रही है लोगों ने कहा कि देखिए कॉंग्रेस पार्टी के नेता तीन हजार किलोमेटर चल रहे है और जहाँ भी मैं जाता हूँ मैं कहता हूँ कि ये कोई बड़ी बात नहीं है पंजाब का हर एक किसान हर एक किसान हमसे जादा चलता है ठीक है वो कन्या कुमारी से कश्मीर तक नहीं चलता है मगर वो अपने खेत में रोज चलता है मंडी तक पैदल जाता है खाद खरीदने पैदल जाता है बीज खरीदने पैदल जाता है तो हमने कोई बड़ा काम नहीं किया है ये पूरा हिंदुस्तान ये काम करता है इन सर्कों पे चुटता है सीखने को बहुत मिला किसानों से बात हुई छोटे दुकानदारों से बात हुई मजदूरों से बात हुई बेरुजगार युवाओं से बात हुई माताय बहनों से बात हुई और जो आपका ग्यान है उससे बहुत समझने को मिला इसके लिए मैं सब को धन्यवाद करना चाहता हूँ और ये जो हमारी यात्रा है इसमें हम लंबे भाशन नहीं देते हैं ये बोलने की यात्रा नहीं है ये सुनने की यात्रा है सुबह हम 6 बज़े उठते हैं पैदल चलते हैं तकरिबे 25 किलोमेटर यहाँ पे शायद 7 बज़े यात्रा शुरू होगी और हम 6-7 गंटे आपकी बात सुनते हैं हम अपनी बात रखते हैं तो इस यात्रा का स्पिरिट सुनने का है बोलने का नहीं है और हमें लगा की हिंदुस्तान में जो सबसे बड़े मुद्दे हैं नफरत, हिंसा, बेरोजगारी, महंगाई इन चीज़ों को ये यात्रा उठाए और इनके खिलाफ ये यात्रा लड़ाई लड़े आपने अपनी शक्ती दी आपसे अब अगले दस दिन हम बाचीत करेंगे मिलेंगे, फिले लगेंगे आप सुबह सुबह आए इसके लिए दिल से फिर से धन्यवाद नमस्कार जेहिए